पर इस टाइम पर आके, इस टाइम पे भी अगर आप सोच रहे हो कि कोई टाइम टेबल तुम्हें बता दे, तो बेटा तुमसे बड़ा बेवकूफ़, तुमसे बड़ा निठल्ला इस दुनिया में और कोई नहीं है। अंतिम 15 दिन बच्चों, समय बिल्कुल नहीं बचा। जो भी गलती करनी थी आप कर चुके हो, अब आगे का सोचो, ठीक है। अब नहीं तो कब, ठीक है ना। अभी मेहनत नहीं करोगे तो कब करोगे बच्चा। एक मोटिवेशनल कोट के साथ मैं अपनी वीडियो को स्टार्ट करूंगा। ये वीडियो छोटी सी होगी लेकिन काम की होगी, आपके अंदर जोश भरेगी और आपको एक आइडिया भी देगी। प्लीज़ वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखना। देखो, साधारण और श्रेष्ठ में ना सिर्फ इतना अंतर होता है कि साधारण उनको चुनता है जो आसान होता है, और लेकिन जो श्रेष्ठ होता है ना वो जो उसको चुनता है जो मुश्किल होता है, ठीक है। अगर मैं पढ़ाई की बात करूँ, पढ़ाई एक ऐसा चीज़ है जो मुश्किल है। पढ़ाई करके किसी को मज़ा नहीं आता है, बहुत कम लोग इसको मज़े से कर पाते हैं, लेकिन अगर इसको आप करोगे तो आपका फ्यूचर निखरेगा, ठीक है। आपका सोचो, आपके घर पे जो बूढ़े माँ बाप हैं, ठीक है, जो आपको मेहनत करके आपको स्कूल भेजते हैं, आपकी एक उम्मीद से भेजते हैं कि जो मेहनत हम कर रहे हैं ना वो मेहनत हमारे बच्चों को ना करनी पड़े। इस सोच के साथ आपके पीछे लगे पड़े कि मेरा बेटा आगे चलकर यहाँ पर आएगा। अगर एक बार सोच के देखना, एक बार सोच के देखो, अगर तुम नहीं पढ़ोगे तो क्या होगा, एक बार सोचो और मुझे कमेंट करके बताओ। आप नहीं पढ़ोगे तो बहुत सारी चीज़ें हैं, आपको भी आपके मामी पापा की तरह या किसी आपके पड़ोसी की तरह इधर उधर भटकना पड़ेगा रोजगार के लिए, इज्जत के लिए, ठीक है। पढ़ाई से आपको रोजगार मिलता है, आपको अच्छा इंसान बनाता है और भी बहुत कुछ सिखाता है लाइफ के बारे में, ठीक है। तो ये बहुत अच्छी चीज़ है। पढ़ाई को ये जो टाइम है, गोल्डन पीरियड है, इसे मिस मत करो। जो हो चुका भूल जाओ। अब 15 दिन जी जान लगा देना है। किस तरीके से पढ़ाई करना है चलिए मैं आपको बताता हूँ। आज के वीडियो में मैं ये नहीं बोलूँगा कि ये पढ़ो वो पढ़ो, क्योंकि ये बताने का कोई मतलब नहीं रहता है, ठीक है। 15 दिन है, इस 15 दिन में अगर कई बच्चे बोलेंगे सर टाइम टेबल बता दो, बेटा मैं कोई टाइम टेबल नहीं बताऊंगा। अगर इस टाइम पर आके, इस टाइम पे भी अगर आप सोच रहे हो कि कोई टाइम टेबल तुम्हें बता दे, तो बेटा तुमसे बड़ा बेवकूफ़, तुमसे बड़ा निठल्ला इस दुनिया में और कोई नहीं है। बात कड़वी है लेकिन ये सच्चाई है। इस टाइम पे सोना, खाना, हगना, मूतना ये सब भूल जाओ। सिर्फ और सिर्फ एक चीज़ आपके दिमाग में होनी चाहिए, मुझे पढ़ना है, मुझे टॉपर बनना है, मुझे आग लगानी है इस बार, ठीक है। पेपर में हर एक क्वेश्चन कहीं से भी आ जाए मैं कर दूंगा। इतना कॉन्फिडेंस आपके अंदर से आना चाहिए, ठीक है। और जो भी आपके पास्ट में जो भी चीज़ हो रखी है उसे भूल के अब एक एक सेकंड आपको यूज़ करना है आपको पढ़ाई के प्रति, ठीक है। दुनिया में क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है वो भूल जाओ। कहीं एटम बम भी गिर रहा है तुम्हें कोई मतलब नहीं, तुम्हें बस अपनी किताब से मतलब है, अपनी पढ़ाई से मतलब है, ठीक है। सोना, खाना पीना भूल के बस पढ़ाई पे लग जाओ, जी जान लगा दो, मैं ये कहूँगा आपको, ठीक है बेटा। सो टाइम टेबल कट मारो। आपको सारे विषय पढ़ने हैं, सारा सिलेबस खत्म करना है, हर एक सेकंड पढ़ाई करनी है, ठीक है। आपको कौन से समय पे कौन सा सब्जेक्ट पढ़ने में अच्छा लगता है वो आप पर निर्भर करता है। मैं बताऊंगा बेटा सुबह ये पढ़ लो, शाम को ये पढ़ लो, दोपहर को ये पढ़ लो, मेरे कहने से अगर हो जाता तो बात ही क्या अलग थी। नहीं, आपको पढ़ना है बेटा, मुझे नहीं पढ़ना है। मुझे बस आपको थोड़ा सा मोटिवेट करना है, क्योंकि सब कुछ ऑलरेडी पढ़ चुके हो। अब 15 दिन में किस तरीके से ज़्यादा मेहनत करनी चाहिए। देखो बेटा, एक बार सब मेन चीज़ बेटा क्या है, जो टॉपर होता है ना क्लास का, उसका सीक्रेट क्या होता है। मेरा सीक्रेट क्या था? मेरा सीक्रेट था रिवीजन प्लस प्रैक्टिस, ठीक है। मैं रिवीजन करता था बार बार, एक ही चीज़ को बार बार, जितनी बार रिवाइज करोगे ना उतना आपका उस टॉपिक पर, उस विषय पर आपका कॉन्फिडेंस और निखर के आएगा, ठीक है। कोई भी चीज़ आपका दोस्त अगर बैठा है आपके बगल में, अब इस टाइम पे हम ग्रुप स्टडी भी करते हैं, तो कोशिश करो जो भी क्वेश्चन ग्रुप में डिस्कस हो रहा है ना, वो सवाल तुम बताओ उसको, अपने अंदर होनी चाहिए कि यार मैं बताऊंगा, मैं बताऊंगा। कुछ नहीं आता तो पूछना भी है, दोस्तों का सदुपयोग करो। ये नहीं यार और दोस्त क्या कर रहा है तू, चल यहाँ घूम के आते हैं, गेड़ी मार के आते हैं, अरे पढ़, अरे बहुत टाइम है पढ़ लेंगे यार। ऐसी बातों से, ऐसे दोस्तों से दूर रहो, ठीक है। अगर कुछ करना है तो 15 दिन बचे हैं, ठीक है बेटा। 15 दिन के बाद आपके पास ये पेपर निपट जाए ना, उसके बाद आपको बहुत मस्ती का टाइम मिलेगा, कर लेना मस्ती, बट ये टाइम पढ़ाई का है, जी जान लगा दो, ठीक है। आपके लिए मैं जी जान लगा के वीडियोस बना रहा हूँ, सब कुछ पढ़ा रखा है, लिंक्स मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में, आप लोगों को पीडीएफ वगैरह भी मैं दे रहा हूँ, ठीक है ना। तो सबसे पहला काम देखो बेटा, बोर्ड एग्जाम बोलते ही दो चीज़ आपके मन में आनी चाहिए, कौन सी किताब पढ़े, कौन सी चीज़ लेके आए। बोर्ड एग्जाम का जो सीक्रेट है वो हमेशा मैं बोलते हैं दो चीज़ें, एक तो एनसीईआरटी है और आपका एक विगत वर्षों के प्रश्न पत्र। बोर्ड एग्जाम में एनसीईआरटी से डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं और पिछले साल के क्वेश्चन पेपर से क्वेश्चन आते हैं। तो अगर आप ये दो चीज़ निपटा लेते हो ना, एनसीईआरटी को आपने चार्ट लिया है एकदम, चार्ट लिया का मतलब ढंग से पढ़ लिया है, अच्छे से रिवाइज हो चुका है, और उसके बाद पिछले 5 साल, कम से कम 5 साल के प्रश्न पत्र जरूर कर लीजिए, हर विषय के, ये नहीं गणित विज्ञान के, हर विषय के। और आपका जो पैटर्न है ना, आपके बोर्ड का जो पैटर्न है, उस पैटर्न के अनुरूप पढ़िए कि कितने बहुविकल्पी प्रश्न आने वाले हैं, क्या सिलेबस है, उसी के रूप में पढ़ाई करनी है। ये नहीं कि आप पढ़े जा रहे हो, ठीक है। इस टाइम पे स्मार्ट तरीका बहुत ज़रूरी है हर विषय में, हर विषय में, ठीक है। हर चैप्टर के अकॉर्डिंग कुछ टॉपिक ऐसे होते हैं जो बार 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 आते ही हैं। ऐसे पहले चैप्टर में 4 टॉपिक है, 4 में से 2 आना ही है, तो चारों को प्रिपेयर कर लो, चारों की तैयारी कर लो कि भैया छूटना नहीं चाहिए। और एक चीज़ क्या है, अगर आपका कोई वीक चीज़ है, किसी चीज़ में अगर आप कमज़ोर हो, कोई क्वेश्चन ऐसा है जो नहीं हो रहा है, इस 15 दिन में उसको स्ट्रांग बनाना है, उसको अच्छे से बार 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 रिवाइज करना है। जो चीज़ आपको आती है ना उसको और स्ट्रांग बनाना है, जो आपका सॉलिड पॉइंट है ना उसको और सॉलिड करो, और जो आपका कमज़ोर पक्ष है उसे मेहनत करके उसे भी स्ट्रांग बनाने की कोशिश करनी है, ठीक है। ये ध्यान रखना है।
और हिंदी इंग्लिश आपको बहुत कम टाइम देते हो बेटा, इस टाइम पे हिंदी इंग्लिश पे पढ़ाई करनी है, क्योंकि ये भी 100-100 नंबर के ही आते हैं, ये नंबर जुड़ के ही आपके परसेंटेज बनाएंगे। साइंस पढ़ रहे हो, मैथ पढ़ रहे हो, जिसमें अच्छी थोड़ा ज़्यादा प्रैक्टिस चाहिए होता है, मैं मान सकता हूँ, लेकिन आपको सामाजिक विज्ञान, हिंदी, इंग्लिश इनकी प्रैक्टिस करनी है, लिखने वाले प्रश्न की, लिखावट की, और डेली पढ़ाई करना है लिखते वक्त। कई बार ऐसा होता है बोर्ड एग्जाम में हम जाते हैं, हमें सब कुछ आता है, लेकिन लिखते हम जब तैयारी करते हैं, सिर्फ पढ़ते हैं, समझते हैं, लेकिन लिखते नहीं है। और बोर्ड एग्जाम में जब बैठते हैं तो लिखते लिखते हमारे हाथ दर्द होते हैं, ऐसे ऐसे करते रहते हैं, उसमें बहुत टाइम वेस्ट हो जाता है, हमारा फ्लो नहीं बन पाता। तो जब भी आप कभी पढ़ाई कर रहे हैं तो लिखते हुए पढ़ाई कर रहे हैं। और हाँ, ये जो पेन खरीदोगे ना बेटा, सेम ब्रांड की पेन आज कम से कम 20 खरीद के लेके रख दो, 5-5 रुपये, 2-2 रुपये, जो भी आपको अच्छा लगता है, सेम ब्रांड की 20 पेन खरीद लेना और उसको थोड़ा थोड़ा चलाते रहो ताकि उसकी निप घिस जाए, उसका फ्लो अच्छा हो जाए, राइटिंग अच्छी बने एग्जाम में, ठीक है। और उस पेन पे आपकी प्रॉपर पकड़ बन जाए ताकि आपका लिखावट स्मूथ बने और राइटिंग अच्छे निखर के आए। तो देखो बेटा, मैं सबसे पहले बताऊँ, रामबाण तो आपका NCERT है और 5 साल के प्रश्न पत्र है, ये तो है ही है, ये करना ही करना है, कर ही रहे हो साल भर से। उसके साथ साथ मॉडल पेपर जो भी है आपके पास, इस साल का मॉडल पेपर जरूर कीजिएगा और इससे पहले वाले साल का मॉडल पेपर जरूर करना है। 2022 और 2023 का जो मॉडल पेपर है उसको जरूर करना है। एक क्वेश्चन करना मैंने करा रखा है। उसके साथ साथ आपको क्या करना है, डेली प्रैक्टिस करनी है। जो सैम्पल पेपर है, चैप्टर वाइज इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने करा रखा है, प्रैक्टिस करनी है, ठीक है। Self study is more important, ठीक है, मोर मोर इंपॉर्टेंट। आप हमारे वीडियोस देखते हो, अच्छी बात है, ये कोई यूट्यूबर नहीं बोलता, लेकिन बेटा खुद से कुछ क्वेश्चंस एफर्ट लगाना, ये नहीं कि किसी यूट्यूब चैनल पे बैठ गए हो, वहाँ पर दिन भर पढ़ाई चल रही है, राम है ना, 7 घंटे मैराथन, 12 घंटे मैराथन। टीचर बहुत मेहनत करते हैं, मैं उनका दिल से अप्रिशिएशन करता हूँ, लेकिन मैं खुद एक यूट्यूबर हूँ, ठीक है, मैं खुद एक टीचर हूँ और एक स्टूडेंट भी रह चुका हूँ, और मैं आज भी खुद को एक स्टूडेंट ही मानता हूँ। आपके भले के लिए बोल रहा हूँ बेटा, मैराथन क्लास आप अटेंड कीजिए, अच्छी बात है, लेकिन वहाँ पर टीचर आपको सॉल्व करा रहा है, उससे ज़्यादा ज़रूरी है कि आप क्वेश्चन को खुद बनाएं, ठीक है, आप खुद बनाएं। आप किसी क्लास में अटेंड कर रहे हैं, 1 घंटा 1.5 घंटा सही है, वो टाइम सही है, लेकिन किसी क्लास में आप दिन भर बैठे पड़े हो, उन्हीं के वीडियो देखे जा रहे हो, वो ही पढ़ा रहा है, आप बस आप बैठ के देख रहे हो, खुद से कुछ क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर रहे, कुछ नए क्वेश्चन खुद से नहीं बना रहे, तो ये गलत बात है। ये चीज़ भी मैं आपको नोटिस करवा रहा हूँ। कई यूट्यूबर्स को ये बात बुरी लगेगी, लेकिन ये फैक्ट है, ठीक है बेटा। Self study is more important. Videos देखो, हमारे वीडियोस देखो, सब जिसके भी आपको अच्छे लगते हैं उसके वीडियोस देखो, लेकिन खुद भी प्रैक्टिस करनी है, खुद भी पढ़ाई करनी है, और जो चीज़ नहीं आती वो आके देखिए, खुद से क्वेश्चन बनाने की तैयारी करनी है, नहीं आता है फिर वीडियोस देखो, ठीक है।
और उसके साथ साथ देखो, 5 बार कोई भी सब्जेक्ट हो कम से कम 5 बार आपको रिवीजन तो करनी है, उससे ज़्यादा करोगे तो बहुत बेहतर है। कम से कम 5 बार रिवीजन करना है, पूरा पूरा सिलेबस अच्छे से तैयारी करते हुए रिवीजन करनी है, कोई भी चीज़ छोटे ना। जितना प्रैक्टिस करोगे आपको खुद को उतना बेहतर फील करवाओगे, ठीक है। आपको पैटर्न का पता होना चाहिए, आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन मिलने वाले हैं इस बार हर विषय में, तो उसकी भी तैयारी करा रहा हूँ मैं, करा चुका हूँ और आने वाले और वीडियोस लेके आऊँगा। आप एक बार वीडियोस को गो थ्रू कीजिए, मेरे चैनल पर जाकर प्लेलिस्ट को देखिए, फिर आप बताइएगा, ठीक है। कोई भी चैप्टर का नाम सर्च करके आगे लिख देंगे Mathematics Analysis, तो वीडियो टॉप पे मिलेगी आपको, ठीक है। ये चीज़ ध्यान रखना है। और बेटा खुद पे विश्वास बनाना बहुत ज़रूरी है। खुद को अगर डीमोटिवेट कर लोगे ना कि अरे यार एग्जाम, बोर्ड एग्जाम पहली बार दे रहा हूँ, बहुत टफ होगा, पता नहीं क्या होगा, मैंने पढ़ाई नहीं की है, तो बेटा कुछ नहीं कर सकते। Class 10th का एग्जाम सबसे हलवा एग्जाम होता है, बोर्ड एग्जाम सबसे ईजी कैटेगरी में आता है। अभी तो शुरुआत है बेटा, ठीक है। इंजॉय करो, ठीक है, इस जर्नी को एंजॉय करो। आगे जब आप बड़े होगे ना, इस दिन को सोच के महसूस करोगे, एक अपॉर्चुनिटी है, ठीक है। आपकी तैयारी यहाँ के लिए भी हो रही है, आपकी लाइफ के लिए भी हो रही है, ठीक है। सिर्फ पढ़ने से, एग्जाम पास करने से कुछ नहीं हो जाता। एग्जाम पास करोगे अच्छी बात है, लेकिन इसको ये आपको लाइफ में कई बड़ी सिचुएशन जब आएंगी उसको डील करना भी सिखाती है, ठीक है। एक जो हमारी पढ़ाई होती है हमें एक अच्छा इंसान बनाना सिखाती है। लाइफ की बड़ी बड़ी मुसीबतों को कैसे हल करना है। जैसे अभी इतने सारे आपके सामने परेशानी लग रही होगी कि भाई इतना सिलेबस है, ये है वो है, कैसे पढ़ूँ, क्या पढ़ूँ, क्वेश्चन करूँ क्या ना करूँ, कैसे तैयारी करूँ। तो आप करोगे और एग्जाम भी दोगे और एग्जाम में पास होगे, टॉपर बनोगे। वैसे लाइफ में भी बड़ी परेशानी आएगी, वहाँ पे भी हमें लड़ना होगा और उसको पार करके हम अपने जो भी हमारी डेस्टिनेशन होगी उसके पहुँच जाएंगे। लेकिन उसका एक ही रास्ता है, वो है कड़ी मेहनत, और उसके पीछे कभी नहीं हटना है। अगर आप कड़ी मेहनत करोगे, आप सच्चे दिल से मेहनत करोगे, तो ऊपर वाला आज नहीं तो कल आपको आगे ज़रूर ले जाएगा। ये ना मैंने एक्सपीरियंस किया है, आप भी ज़रूर करोगे। तो ये है बेटा, ठीक है। जो भी दोस्त है आपके, जो भी डाउट्स है अपने दोस्तों से डिस्कस करो। मैं भी आपका दोस्त ही हूँ यार। कमेंट बताओ कि क्या नहीं आ रहा है, क्या हो नहीं हो रहा है। मेरा व्हाट्सअप नंबर है, ठीक है, मैं एक ग्रुप बनाऊंगा, ठीक है, आज ही इसके लिंक्स में डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में। उस ग्रुप में आप लोग जाओ, जाके जो भी आपके डाउट्स हैं पहले तो आपस में डिस्कस करना, नहीं होता है भर देना क्वेश्चंस, ठीक है, विज्ञान के, साइंस के, विज्ञान साइंस देख के हुआ, मैथ के, गणित के, है ना, सोशल साइंस के, सामाजिक विज्ञान के, है कि नहीं, इंग्लिश के, अंग्रेजी के, भर देना क्वेश्चंस, ठीक है। तो हम आप और हम मिलके मेहनत करेंगे और आप फोड़ के आएंगे बोर्ड एग्जाम। तो ये है छोटा सा वीडियो है, बस एक जोश जगानी है। देखो बेटा, मैं अगर टाइम टेबल की बात करूँ ना, तो हर सेकंड मेहनत करो बेटा। मैं अपनी बात बताऊँ, मैं खाना कम खाता था कि मुझे जल्दी नींद ना आ जाए, क्योंकि भरपेट खाने से नींद जल्दी आ जाती है। तो बेटो सुबह उठो, 4 बजे उठ के फटाफट पढ़ो। पढ़ाई वढ़ाई करने के बाद सुबह 10-11 बजे तक लगातार पढ़ो। 10-11 बजे तक पढ़ने के बाद ना थोड़ा सा रेस्ट ले लो, आधा घंटे का रेस्ट ले लो, उसमें थोड़ा नाश्ता वास्ता जो भी करना, टहल लो, घूम लो, थोड़ा बहुत बात भी करना है दोस्तों से बात कर लो, मूड फ्रेश हो जाएगा। फ्रेश हो जाने के बाद फिर पढ़ो, ठीक है। बीच बीच में थोड़ा बहुत टहल लो, रेस्ट ले लो, 5 मिनट, उससे ज़्यादा नहीं। पानी भी पियो बीच बीच में, ठीक है। तो ये चीज़ है, हर सेकंड का यूटिलाइज करो और दिन में डेली हर सब्जेक्ट को मेंटेन करना है, हर सब्जेक्ट को टाइम देना है और अपनी तैयारी पूरी करनी है, चेकलिस्ट बनाना है। अंग्रेजी और हिंदी में जो स्टोरी वाले हैं उसको याद करो, क्वेश्चन आंसर याद करो और लिखने राइटिंग वाले पोर्शन पे ज़्यादा जोर लगाओ। ये मैं कहूँगा एक पर्सनल एडवाइस, ठीक है। प्रेजेंटेशन पे ध्यान दो और बाकी सभी को मेरी तरफ से all the best. I am sure आप लोग फोड़ के आओगे बोर्ड एग्जाम इस साल। बस खुद पे बिलीव रखना और उस भगवान पे बिलीव रखना, सच्चे दिल से मेहनत करोगे, ठीक है, तो आप एग्जाम में ज़रूर फोड़ के आओगे, ठीक है। बस मेहनत में कोई कमी नहीं होनी चाहिए। जय हिंद।